नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। तो आज हम बात करेंगे आपके टाइप जो है फाइव, यानी कि फोर तक हमने जो है क्वेश्चन को हल कर लिया था टाइप फोर तक। आज है टाइप फाइव। तो पहला है कि जैसे दिया गया है आपको दिखाना है कि जैसे पैंतीस का संबंध सात से है तो उसी प्रकार एक सौ पच्चीस का संबंध किससे होगा। तो आप देखेंगे कि सर पैंतीस जो है इस सात का एक बटे पाँच गुना है, अगर पाँच से भाग करते हैं इसमें तो हमारा सात आएगा, तो उसी तरह से इसको पाँच से भाग करेंगे तो कितना आएगा, तो आप कहेंगे सर पच्चीस आएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा। लेकिन ध्यान रखिए ये तो बहुत आसान सवाल था, आप इसमें फंसेंगे, क्लियर है फंसेंगे। देखिए कहाँ फंसते हैं आप, अपने आप को देखिएगा, क्योंकि यहाँ से काफ़ी अच्छे अच्छे प्रश्न आपके पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे देखिए तीन का संबंध दो सौ तैंतालीस से है तो पाँच का संबंध किससे होगा, तो सर तीन का तो ये पाँच बार है, तीन का पाँच बार करेंगे तो दो सौ तैंतालीस आएगा, तो बिल्कुल सही है। तो सर पाँच का भी पाँच बार कीजिए ना, तो सर ये तो नहीं याद है, अरे याद रखो भैया तभी आप जो है इसको हल कर पाओगे, नहीं तो नहीं कर पाओगे। यानी कि कौन सा ऑप्शन नंबर होगा, तो ऑप्शन नंबर आपका इकतीस पच्चीस यानी सी होगा, ठीक है। तो ये चीज़ें आना चाहिए। चलिए अगले प्रश्न की बात करते हैं, और अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा, क्या है कि नौ का संबंध सत्ताईस से है, तो बताइए इसका संबंध किससे होगा। इसमें आपको बताना है खाली स्थान की जगह पे क्या आएगा। तो यहाँ पर देखिए कि नौ है और सत्ताईस है, तो ये देखिए नौ जैसे आता है तो आपको पता होगा कि सर ये स्क्वायर है, और सत्ताईस जैसे ही आएगा तो ये आपको पता है सर ये क्यूब है। इसका मतलब सर एक स्क्वायर तो एक क्यूब चाहिए, तो स्क्वायर ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ऑप्शन नंबर डी ही क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा। देखिए नौ का स्क्वायर और नौ का क्यूब मिल रहा है ना, तो बिल्कुल सही, आप देख सकते हैं यहाँ दिया भी गया है, ठीक है। अगला देखिए, अगला है कि 19 का संबंध तीन सौ इकसठ से है, तो देखिए ये सीधा सीधा है भाई साहब, 19 का स्क्वायर तीन सौ इकसठ है तो 13 का स्क्वायर क्या होगा, एक सौ उनहत्तर, ऑप्शन नंबर ए ही हो जाएगा, फिर आगे चेक करने की ज़रूरत आपको नहीं है, ठीक है ना। अगला देखिए, तो आ रहा है समझ में ना, कहीं कहीं फंसेंगे, देखिए कैसे फंसते हैं। पाँच का संबंध पैंतीस से है, तो ये खाली स्थान पे दिया गया है, क्या आपको भरा जाएगा, इसमें आप फंसेंगे, ये वाला फंसेंगे, बिल्कुल फंसेंगे। देखिए आप, आप कीजिए अपने मन से, हम तो इसको आप बताएंगे, ठीक है। अब देखिए कैसे फंसेंगे। अब बहुत लोग सोचेंगे ना कि सर हमारा ये पाँच सात पैंतीस है, ये तो कहीं भी लॉजिक काम नहीं करेगा, कहीं भी सात गुना नहीं है, यहाँ पे देख लीजिए, ग्यारह पचे पचपन पाँच गुना है, नौ पचे पैंतालीस पाँच गुना है, तीन आठ चौबीस, ग्यारह सत्तर सतहत्तर, कहीं पर भी वो लॉजिक नहीं लगेगा। तो एक लॉजिक लगेगा, और लॉजिक क्या है तो ध्यान रखिएगा विषम संख्या वाला, विषम संख्या माने अभाज्य संख्या वाला। कौन सा संख्या वाला भाई साहब, अभाज्य संख्या वाला। पाँच के बाद से अभाज्य संख्या क्या आती है, सात, पाँच में सात का गुणा किया तो कितना आया, पैंतीस। अब ग्यारह के बाद अभाज्य संख्या क्या आती है, तो आप कहेंगे सर तेरह आती है, तो ग्यारह में तेरह का गुणा तो पचपन नहीं होगा, नहीं होगा। तीन के बाद आती है तो हो ही नहीं सकता। नौ के बाद से पैंतालीस और नौ के बाद से अभाज्य संख्या पाँच आती है, नहीं सर पाँच नहीं ग्यारह आती है, ये भी नहीं होगा। अब सात के बाद से अभाज्य संख्या क्या आती है, तो आप कहेंगे सर ग्यारह, यही तो है, ग्यारह सत्तर सतहत्तर, option number B is the right answer.
आया समझ में कि ये क्वेश्चन आपको फंसाने वाला है और ये दोबारा रिपीट भी होगा, ध्यान रखिएगा इसको, ठीक। अगला देखिए, ये बहुत आसान है कि जीरो पॉइंट वन सिक्स और जीरो पॉइंट वन सिक्स यहाँ पे, यानी कि दो स्थान के बाद दशमलव था, यहाँ चार स्थान के बाद कर दिया, तो इसके भी चार स्थान के बाद होगा, यानी कि दशमलव एक स्थान पीछे भगेगा, और तो ये कहाँ है, ऑप्शन नंबर ए में है, यानी ये ही क्या होगा, राइट आंसर होगा, ठीक। अगला देखिए, और अगला है क्या कि ग्यारह का संबंध बारह सौ दस है। ये भी क्वेश्चन आप फंसेगा आपसे, फंसेगा आपसे मतलब एग्जाम में भी फंसेगा और आप इसको भी हल ठीक से नहीं कर पाएंगे इस समय, ठीक है। अब कैसे सर, देखिए सर इसका जो है आप कहेंगे सर सिंपल सी बात है, ग्यारह में ग्यारह का गुणा किया है और फिर इसमें दस से गुणा कर दिया है, बस हो गया। हाँ यही लॉजिक है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ग्यारह में ग्यारह का किया, फिर ग्यारह में एक घटाकर दस से किया। उसी तरह से देखिए नौ है तो नौ का तो ये क्यूब है, ये हो नहीं सकता, नौ का क्यूब तो नहीं ना चाहिए, छः का इस ये क्यूब है नहीं होगा। आठ का देखिए, आठ का ये हो सकता है, तो आठ का देखेंगे तो सर आठ गुणे आठ होगा, फिर एक इससे कम सात होगा, गुणा कराइए आठ अठाईस चौंसठ का चार, चार सत्ते अट्ठाईस का आठ आ रहा है लास्ट में, बिल्कुल ऑप्शन नंबर बी ही क्या होगा, राइट होगा। अब अगला देखना चाहेंगे तो आप देख लीजिएगा, ठीक है, ये नहीं हो सकता है आपका, ठीक। चलिए अगला देखिए, यानी बी सही है इसका। अगला देखेंगे तो अगला है कि आठ का संबंध छियानवे से है तो सात का संबंध किससे होगा, आठ का संबंध छियानवे से है तो अब देखिए आठ का जो है बारह गुना है, कितना गुना है, बारह गुना, तो सात का भी कितने गुना हो जाएगा, बारह, अब बारह से तो कितना होता है चौरासी, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा आपका, ठीक है, हाँ डी हो जाएगा। तो ये तो आसान था। यहाँ पे देखिए एक एक और पच्चीस है, तो देखिए एक का स्क्वायर भी एक हो सकता है, एक का क्यूब भी एक हो सकता है, लेकिन ध्यान रखिएगा पच्चीस का अगर स्क्वायर करेंगे तो छः सौ पच्चीस क्या ऑप्शन में आपको दिया गया है, तो आप कहेंगे बिल्कुल सर दिया गया, तो फिर आपको क्यूब करने की ज़रूरत नहीं है, तो छः सौ पच्चीस आपका सी ही क्या होगा, राइट आंसर होगा, ठीक। अगला देखिए, हाँ ये भी क्वेश्चन आप फंसेंगे, जो मैं क्वेश्चन पे स्टार बना रहा हूँ क्लियर है, आप उसमें फंसने वाले हैं, आप उसको ध्यान से थोड़ा देख लीजिएगा कि ताकि दोबारा आपसे फंसे नहीं, ठीक है ना, फंसे मने आसानी से आप इसको हल कर जाएँ, ठीक। तो ये देखिए क्या है कि बत्तीस का संबंध तेरह से है, तो मेरा लॉजिक यहाँ पे देखिए थोड़ा सा क्या है कि तीन का स्क्वायर करके आप प्लस दो का स्क्वायर करेंगे तो जोड़ेंगे तो कितना आएगा, तेरह आएगा, तो तितली का नौ चार तेरह। उसी तरह से पाँच का स्क्वायर पच्चीस और एक छब्बीस छत्तीस नहीं होगा, सात का स्क्वायर उनचास और एक ये नहीं होगा, आठ का स्क्वायर चौंसठ और तीन का स्क्वायर सत्ताईस, सात सौ तेरह ये भी नहीं होगा, यानी ऑप्शन नंबर कौन सा होगा आपका, डी होगा। इतना तो मन में आपके आ जाना चाहिए। देखिए चार का स्क्वायर सोलह, सात का स्क्वायर उनचास, उनचास में सोलह जोड़ेंगे तो कितना आएगा पैंसठ, और यही आपका लॉजिक लग रहा है यहाँ पे, यही सही होगा। अगला देखते हैं, और अगला है आपके सामने कि सैंतीस का संबंध पैंसठ से है तो इक्यावन का संबंध किससे होगा। अब देखिए ये जो सैंतीस है थर्टी सेवन, इसका संबंध किससे बता रहा है सर, पैंसठ से बता रहा है। किससे बता रहा है, पैंसठ से बता रहा है, यानी कि क्या ये घटा कर देखे तो आ जाएगा कि नहीं, तो घटाइए तो पंद्रह में से सात जाएगा आठ होगा और यहाँ पे दो होगा, पाँच में से अट्ठाईस, अट्ठाईस जोड़िए तो इक्यावन में, तो अट्ठाईस जोड़ेंगे इक्यावन में तो आठ एक नौ और पाँच दो सात कितना हो जाएगा सात उनासी, दिया तो है, बस काम हो गया यार, जब दिया है तो अंतर ही तो लिया है इसका, क्या लिया है अंतर, तो ध्यान रखेंगे इसको, ठीक है। अगले प्रश्न की बात करते हैं और अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा, देखिए उनासी दिया भी है। अगला है कि एक सौ अंठावन का तीन सौ चौरासी है तो एक सौ चालीस का क्या होगा, तो ये आपको बताना है। तो देखिए ये भी थोड़ा सा आसान है, एक सौ अंठावन का लगभग देखेंगे तो दुगुना है, यानी कि एक सौ अंठावन के लगभग क्या है दुगुना है, या फिर इसका अंतर देखिए कितना का है, तो अंतर आप देखेंगे तो एक सौ अंठावन और यहाँ पे क्या है तीन सौ चौरासी, तीन सौ चौरासी, ठीक है। तो अंतर देखेंगे तो चौदह में से आठ जाएगा छः और यहाँ पे देखेंगे तो सात में से पाँच जाएगा दो और यहाँ पे दो, दो सौ छब्बीस। तो दो सौ छब्बीस अगर इसमें जोड़ते हैं, दो सौ छब्बीस जो जोड़ते हैं तो छः हो जाएगा और चार दो छः हो जाएगा, दो एक तीन, तीन सौ छाछठ, तीन सौ कितना हो जाएगा छाछठ, जो कि दिया नहीं है। तो इसका मतलब लॉजिक हमारा दूसरा यहाँ पर लगेगा, क्या लगेगा दूसरा लगेगा। अब कैसे, तो देखिए एक सौ अंठावन का दुगुना कीजिए, एक सौ अंठावन का दुगुना करेंगे तो दो आठ सोलह का छः, दो पाँच दस, एक ग्यारह का एक, दो एकम दो एक तीन, तीन सौ सोलह आ गया। अब तीन सौ चौरासी में से घटाइए तो तीन सौ चौरासी में से घटाएंगे सर, तो चौदह में से छः जाएगा आठ और सात में से एक जाएगा छः, अड़सठ, यानी कि प्लस अड़सठ क्या करना होगा जोड़ना होगा। तो अब देखिए इसका दुगुना कीजिए एक सौ चालीस का, तो एक सौ चालीस का दुगुना आप करेंगे तो चौदह दूना अट्ठाईस, दो सौ अस्सी हो जाएगा। फिर अड़सठ इसमें आप जोड़ दीजिए तो आठ, आठ सौ चौदह का चार और दो एक तीन, तीन सौ अड़तालीस, और तीन सौ अड़तालीस किसमें है तो विकल्प डी में है और डी आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो दुगुना करके अड़सठ जो जोड़ा हुआ है, ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक, देख सकते हैं यहाँ पे। अगला है कि दिए गए आंकड़ों को जोड़ों के आधार पर अनुपस्थित करें, जैसे उन्नीस सौ नब्बे है तो तेरह सौ चौरानवे है, तो देखिए ये भी घटाने वाला ही है, तो तेरह सौ चौरानवे ये बड़े नंबर आ जाते हैं तो ज़्यादातर घटाने वाले होते हैं जब करीब होते हैं तो, ठीक है। और उन्नीस सौ नब्बे है, कितना है उन्नीस सौ नब्बे है आपका, घटाइए तो चार होगा, फिर उन्नीस सौ नब्बे है ना तो नौ में से नौ जाएगा जीरो होगा, और ये नौ में से तीन जाएगा कितना बचेगा, तो आप कहेंगे सर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे जीरो है ना तो दस में से चार जाएगा तो यहाँ पे आपका छः होगा, क्या होगा छः होगा, और यहाँ पे आपका आठ होगा, क्या होगा भाई साहब आठ, यानी कि अठारह में से नौ जाएगा तो आपका नौ होगा, क्या होगा नौ होगा, और यहाँ पे आपका आठ बचा, आठ में से तीन जाएगा पाँच, यानी पाँच सौ छियानवे जोड़ना है, तो दो हज़ार सत्तर में पाँच सौ छियानवे जोड़ दीजिए तो सात सौ तेरह का तीन, नौ एक दस ग्यारह का एक, यानी एक और तीन होगा लास्ट में, तो एक और तीन ऑप्शन नंबर बी है, ऑप्शन नंबर बी है आपका राइट आंसर होगा। तो उतना जोड़ने की जरूरत नहीं है, ऑप्शन नंबर बी है आपका क्या हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पे पाँच सौ छियानवे आपको जोड़ना था।
अगला है कि सत्ताईस का संबंध पैंसठ से है तो चौंसठ का संबंध किससे होगा, ये बताना है कि सत्ताईस का। तो देखिए सत्ताईस जैसे मन में आता है आपके तो ये किसका क्यूब होता है, तो आप कहेंगे सर तीन का क्यूब होता है, बिल्कुल सही। तो अब पैंसठ किसका होता है, तो सर ये चार का क्यूब होता है, और लेकिन चार का क्यूब तो चौंसठ होता है, लेकिन एक जोड़ा है, यानी कि सर तीन के बाद चार, तो वहाँ देखिए चार है तो चार के बाद से क्या आएगा, तो आप कहेंगे पाँच आएगा। अब पाँच का क्यूब करेंगे आप प्लस एक जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, तो आप कहेंगे सर पाँच का क्यूब प्लस एक यानी एक सौ छब्बीस, यानी ऑप्शन नंबर कौन सा होगा, डी आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी आपका होगा, ठीक है, आया समझ में ना। हाँ, तीन का संबंध उनतीस से है तो छः का संबंध किससे होगा। अब देखिए तीन का संबंध आपका उनतीस से है, तीन जो है ये संबंधित है उनतीस से। अब यहाँ पे देखिए तो यहाँ पे देखेंगे तो तीन नौ कितना हो जाएगा, सत्ताईस प्लस एक जोड़ेंगे तो अट्ठाईस, तीन नौ सत्ताईस प्लस एक जोड़ेंगे तो अट्ठाईस हो जाएगा। लेकिन छः का देखिए, छः का अगर करते हैं तो ये तो लॉजिक नहीं लग रहा है। अगर छः का करते हैं आपका छः दाम में साठ, ये तो बहुत कम आ रहा है, ठीक है। तो हमको स्क्वायर वाले पे अब चलना पड़ेगा। किस पे चलना पड़ेगा, स्क्वायर वाले पे। तो अगर तीन का क्यूब करते हैं, तीन का क्यूब तितली का नतरी सत्ताईस, सत्ताईस में से दो घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, उनतीस। बहुत बढ़िया, यही लगता है चलेगा। तो छः का स्क्वायर कितना होता है, तो दो सौ सोलह होता है, और दो सौ सोलह में ये माइनस दो किया है तो इसमें माइनस दो करेंगे तो दो सौ चौदह आएगा, लेकिन माइनस दो नहीं, यहाँ पे कितना करना पड़ेगा आपको, तितली का नतरी सत्ताईस, अच्छा इसमें प्लस दो किया है ना भाई साहब, तितली का नतरी सत्ताईस प्लस दो उनतीस होगा, तो दो सौ सोलह प्लस दो कितना होगा, दो सौ अठारह, ऑप्शन नंबर डी होगा। जोड़ा है यहाँ पे, ठीक है ना, तो जोड़ा है तो ये होगा। अगला देखिए, अब दो का संबंध तीन से है तो तेईस का संबंध किससे होगा, तो देखिए यहाँ पे हम बताते हैं ऐसे ही, दो और तीन अभाज्य संख्या है तो तेईस के अगला अभाज्य संख्या क्या आएगा, तो आप कहेंगे सर उनतीस आएगा, और यही आपका सही होगा। देख लीजिए विकल्प में, देखिए विकल्प में आपको उनतीस दिया भी है, ठीक है। हाँ, तो ध्यान रखेंगे, अभाज्य संख्या पे काफ़ी ज़्यादा प्रश्न पूछा गया है, इसको विशेष ध्यान होना चाहिए आपको। अब सत्ताईस का संबंध सोलह से है तो एक सौ पच्चीस का संबंध किससे होगा, तो यहाँ पे देखिए सत्ताईस किसका क्यूब है, तो आप कहेंगे सर तीन का क्यूब है, और सोलह किसका स्क्वायर है, तो चार, चार का स्क्वायर है, तो तीन का क्यूब चार का स्क्वायर, तो पाँच का क्यूब और छः का क्या हो जाएगा स्क्वायर, तो बताइए कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि छत्तीस, ठीक है, आए समझ में। अगला देखिए, सात का संबंध साढ़े तीन सौ से है तो आठ का संबंध जो पहले वाला किए थे, जो जो कहे थे कि फंसेंगे, तो इसमें भी आप फंस जाएंगे, ठीक है। तो इसका मतलब है कि सात का क्यूब का मतलब सर सात का स्क्वायर प्लस वन करके जो है गुणा किया है सात से, नहीं तो आप कहेंगे सर सात पच्चीस पैंतीस पचास से गुणा कर दिया है तो सर आठ में पचास से गुणा करेंगे चार सौ, चार सौ कहीं है ये नहीं है, समझ रहे हैं ना। तो इसलिए गुणा जो होगा इस तरह से होगा, सात गुणे सात का स्क्वायर प्लस वन से। तो उसी तरह से आठ है तो आठ का स्क्वायर आप प्लस वन गुणे किससे होगा, आठ से होगा, तो पैंसठ होगा। आप पैंसठ में आठ का गुणा करेंगे तो आठ पच्चीस चालीस का जीरो, आठ छः अड़तालीस और चार बावन, यानी कि पाँच सौ बीस हो जाएगा। अब पाँच सौ बीस कौन सा है, ऑप्शन नंबर ए है आपका, समझ रहे हैं ना इसका लॉजिक क्या है। तो देखिए सात का स्क्वायर प्लस वन गुणे सात, इसका लॉजिक था, देख सकते हैं नीचे दिखाया गया है आपको, सात का स्क्वायर प्लस वन गुणे सात था, तो उसी तरह आठ का स्क्वायर प्लस वन गुणे क्या होगा, आठ पाँच सौ बीस हो जाएगा, ठीक है। अगला देखिए, अगला है कि नौ का संबंध बीस से है तो इक्कीस का संबंध किससे होगा। अब देखिए थोड़ा सा यहाँ पे कि नौ का संबंध ये बोला है कि बीस से है, किससे है, नौ का संबंध बीस से है तो इक्कीस का संबंध किससे होगा। अब यहाँ पे देखेंगे थोड़ा सा तो नौ का संबंध अगर देखते हैं तो नौ है तो नौ तो तीन का स्क्वायर है सर, बिल्कुल सही। अब बीस जो है इक्कीस के करीब में है तो सर ये पाँच के स्क्वायर माइनस जो है चार के करीब में है, पाँच के स्क्वायर माइनस किसके है, चार के स्क्वायर में है, ठीक है ना। पाँच पच्चीस पच्चीस में से चार घटाएंगे तो क्या आएगा, बीस आएगा। उसी तरह से इक्कीस है तो इक्कीस किसका स्क्वायर है, तो आप कहेंगे इक्कीस अगर लिया जाए तो सर वही पाँच वाला होगा, लेकिन इस पर तो लॉजिक लग नहीं रहा है, इस पर लॉजिक नहीं लगेगा। तो भाई साहब बताइए कि इसका लॉजिक क्या हो सकता है एक सौ अस्सी नंबर क्वेश्चन का क्या होगा इसका लॉजिक, ठीक है। अगर देखते हैं तो नौ दूना के अठारह, दुगुना देखते हैं तो सर दो गुणे या प्लस दो है, तो इक्कीस का दुगुना कीजिए तो इक्कीस दूना का बयालीस या प्लस दो का, अरे भैया इतना आसानी से आ गया चौवालीस, समझ रहे हैं ना। तो इसका दुगुना प्लस दो है, ठीक है, तो इसका दुगुना प्लस दो चौवालीस हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर होगा, ठीक है। अगला देखिए, इतना आसान आसान सवाल कभी कभी फंसा देता है, ठीक है ना। तो सात का क्यूब तीन सौ तैंतालीस, तो बताइए सात सौ उनतीस किसका होता है, तो आप कहेंगे नौ का होता है सर, नौ इक्यासी या फिर एक गुणा करेंगे सात सौ उनतीस आएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर।